आज हम एक ऐसी चटनी बनाएँगे जो बहुत ही स्वादिष्ट लगती है खाने के साथ और थोड़ी खट्टी मीठी होती है। तो सबसे पहले आपको मार्केट से कचरी खरीद लेनी है और आप जब ख़रीद रहे हैं तो आप ये चेक करके ख़रीदें कि वो थोड़ी सी सॉफ्ट है। अदरवाइज़ आप हार्ड वाली कचरी लेंगे तो वो कड़वी होंगी। और आप चटनी बनाने से भी पहले आप इस प्रकार से कट करके ये चेक करें कि वो कहीं कड़वी तो नहीं है, अदरवाइज़ आपकी चटनी है जो वो सारी ख़राब हो जाएगी। और अगर आप चटनी बनाएँ तो आप इसका जो ऊपर वाला ग्रीन पोर्शन है उसको छील के भी बना सकते हैं। तो इस प्रकार से आपको उसके छोटे छोटे से पीसेस कट कर लेने हैं और फिर आप इसके अंदर टमाटर भी डाल सकते हैं, हरी मिर्च भी डाल सकते हैं या फिर कोई धनिया पुदीना डालना चाहिए आप वो भी डाल सकते हैं। उनको मिक्सी के अंदर ग्राइंड कर लें और फिर ऐसा एक स्मूथ सा पेस्ट रेडी कर लें। उस स्मूथ से पेस्ट के अंदर अब आप लाल मिर्च डाल सकते हैं, सूखा धनिया और मेरे पास मिंट तो नहीं था पर सूखा हुआ पुदीना था वो मैंने डाल दिया, नमक डाल के उस सारे मिश्रण को चटनी के अंदर मिक्स कर दिया है। तो इस प्रकार से हमारी कचरी की चटनी रेडी हो जाती है। Bye bye.